coca cola का डबल डोर शीशा वाला फ्रिज हमारा जाम हो जाता है, चौक हो जाता है, तो उसको हम कैसे ठीक करते हैं, ए टू जेड चीज का हम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। वो फ्रिज में कितना गैस डालते हैं, कितना बैक प्रेशर डालते हैं, ए टू जेड चीज का हम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। फाइनली मैं पहुंच चुका हूं फ्रिज के पास। इसमें क्या प्रॉब्लम है, ए टू जेड चीज का जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। इससे पहले भी हमारा मैकेनिक आया था तो यहाँ पे मशीन चेक किया था, उसको कुछ फॉल्ट दिखा नहीं, और उसके बाद मैं आया हूँ यहाँ पे तो हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही छोटा सा एक फॉल्ट दिखा है, वो ठीक करके आपको लाइव हम आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जब हम मशीन को चालू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, उसके बाद हमारा क्या प्रॉब्लम आता है वो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। ये मशीन जाम हो जा रहा है बार बार, कितना देर के बाद जाम हो जा रहा है और कैसे जाम हो जा रहा है और कैसे हम जाम को ठीक करते हैं, वो भी इस वीडियो के माध्यम से आपको हम बताने वाले हैं। देख सकते हैं हमारा 2.51 एम्पियर ले रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा एम्पियर ले रहा है। एम्पियर में कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा कम है, वो भी ठीक हो जाएगा थोड़ा देर के बाद। आप देख सकते हैं जब हम मशीन को चलाए हैं, जब थोड़ा देर चलाने के बाद हमारा क्या रिजल्ट आ रहा है वो हम आपको बता रहे हैं। जब हम फिल्टर को टच करते हैं, जब फिल्टर को टच करते हैं तो उसके बाद लगता है कि आधा फिल्टर हमारा हीट हो रहा है और आधा फिल्टर हमारा ठंडा हो रहा है। उसके बाद हम कैपिलरी को भी टच करते हैं, उसको छू कर देखते हैं कि उसमें क्या फॉल्ट आ चुका है। जब हम कैपिलरी को छूते हैं, देखते हैं तो हमारा ये कैपिलरी बहुत ही ठंडा होने लगता है दोस्तों। जब इस ये बहुत ही ठंडा होने लगता है तो हमारा शक यहाँ पे चला जाता है। आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का एक मॉइस्चराइज टाइप का पानी की तरह, पानी का एक परत होता है, वो इसमें जमने लगता है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, वीडियो को जूम कर रहे हैं, वहाँ पे करीब कर रहे हैं और आप, आपको हम दिखाने का कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे जब हम आए हैं तो ये कैपिलरी का फॉल्ट हमको दिख रहा है सामने, वो कैसे चौक हो जा रहा है, कैसे बार बार इसमें प्रॉब्लम आ जा रहा है, वो हम आपको ठीक करके दिखाएंगे। इसके बाद कभी भी आपको दूसरा वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। ये एक बार अगर ठीक कर दिए तो चौकिंग का प्रॉब्लम 110% सही हो जाता है, इसका गारंटी मैं दूंगा दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे जब हमारा चौकिंग हमारा दिख गया है तो उसके बाद हम एक फाइल लिए हैं, रेती के माध्यम से हम इसको कटिंग करेंगे दोस्तों। कैसे कटिंग कर रहे हैं वो भी हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। वहाँ पे एक, वहाँ पे कट मारे हैं, उसके बाद हम प्लेयर के माध्यम से उसको हम तोड़ लेंगे दोस्तों। जब तोड़ते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पर से गैस बहुत ही ज़्यादा तेज में इससे निकल रहा है। वो क्यों तेज में निकल रहा है? क्योंकि फिल्टर के पास यहाँ पे जाम हो चुका था दोस्तों।
जब हम कैपिलरी को कटिंग करके निकाल चुके हैं तो जहां पे फिल्टर ज्वाइंट रहता है, फिल्टर के पास कैपिलरी ज्वाइंट रहता है, उसको हम पंच कर दिए हैं। उसके बाद एक फिल्टर का दूसरा वाला जो भाग बच गया है उससे हम गैस को पूरा आउट करते हैं, निकालते हैं बाहर की ओर, उसको निकाल देते हैं गैस को। कैपिलरी द्वारा हम क्यों गैस के निकालते हैं वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो आप कभी भी काम करें, जब भी आपका मशीन चौक हो तो आपको एक चीज का ध्यान देना चाहिए कि हमेशा जब हम गैस को उड़ाते हैं, जब हम गैस को बाहर करते हैं तो हमेशा कैपिलरी के माध्यम से बाहर करना चाहिए। अगर आप कैपिलरी के माध्यम से बाहर नहीं कर रहे हैं, कैपिलरी आपको चौक रह जाएगा, इसके, इससे आपको परेशानियां बढ़ सकते हैं, दोबारा इसके पास कस्टमर के पास आपको जाना पड़ सकता है दोस्तों। इसलिए कभी भी आप काम करें तो चौकिंग का जब भी आपका प्रॉब्लम ये आए, चौकिंग का प्रॉब्लम आए फ्रिज में, तो हमेशा कैपिलरी के द्वारा ही गैस को आउट करें। और जब भी कैपिलरी से आप आउट कीजिएगा तो वो कैपिलरी पूरा प्रॉपर तरीका से क्लीन हो जाएगा और गैस अच्छा तरीका से पास करेगा उसमें से दोस्तों। आप देख सकते हैं हम फिल्टर का जो पॉइंट है वो कैपिलरी जहाँ पे ज्वाइंट रहता है उसको भी हम कटिंग करके निकाल लिए हैं, उसको काट दिए हैं। तो गैस यहाँ पे पूरा जम गया था, फिल्टर प्रॉपर तरीका से जाम हो गया था, कैपिलरी वो फॉलो नहीं कर रहा था, इसलिए कैपिलरी के पास, कैपिलरी में जो गैस जाता है वो अच्छा तरीके से नहीं जा रहा था, वो जाम हो रहा था, इसलिए फिल्टर के पास पूरा गैस रुक गया था, जमावड़ा हो गया था यहाँ पे। उसको हम कटिंग करके हम यहाँ पर पूरा गैस को हम रिमूव करते हैं, बाहर करते हैं। उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं। इसके बाद हमको क्या करना चाहिए, क्या काम करना चाहिए जिससे हमारा अच्छा रिजल्ट फ्रिज में आए, कभी चौकिंग ना है, वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। और गैस इसमें कितना चार्ज करेंगे, कितना गैस डालेंगे, ए टू जेड चीज़ का जानकारी हम आपको इस वीडियो, वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। तो आप अगर, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप भी जानते हैं कि वीडियो बनाने में थोड़ा मेहनत लगता है, तो थोड़ा सपोर्ट का ज़रूरत हमें भी है दोस्तों। इसलिए कभी भी आप, आप देख सकते हैं यहाँ पे हम वीडियो के आगे को और बढ़ाते हैं। यहाँ पे हम फिल्टर काट के हम निकालने जा रहे हैं दोस्तों, और बहुत ही छोटा वीडियो हम बना करके आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं हम चेम्बर को हम बाहर की ओर करते हैं, वीडियो को थोड़ा आगे की ओर बढ़ाते हैं। उसके बाद हम फिल्टर जो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसको हम कटिंग करके पहले निकाल लेते हैं। उसके बाद हम चार्जिंग पिन, जहाँ से gas charge करना है, जहाँ पे हम चार्जिंग पिन को ज्वाइंट करेंगे, जहाँ से गैस को हम इन करेंगे, उसको भी हम कटिंग करके निकाली है दोस्तों। और उसके बाद हम ब्रिजिंग करेंगे, वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाना है। और ब्रिजिंग कैसे किया जाता है वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाले हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं हम फिल्टर को हम रिमूव कर लिए हैं, फिल्टर को हम निकाल लिए हैं। उसके बाद हम उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं और चार्जिंग पिन हम इसमें ज्वाइंट करते हैं, जहाँ से हमको गैस डालना है, जहाँ पे वो जहाँ से गैस को इन करते हैं, कंप्रेसर में जो लगा हुआ रहता है इन पॉइंट, उसमें हम चार्जिंग पिन को एनआरबी को हम ज्वाइंट कर लेते हैं। उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम चार्जिंग पिन को ज्वाइंट करते हैं। उसके बाद हमको क्या करना चाहिए वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं, तो वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं कीजिएगा। अगर वीडियो को आप थोड़ा सा देखते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा। ऐसा हम आपको इस वीडियो के बताने वाले हैं वीडियो में कि ऐसा प्रॉब्लम आपको दोबारा नहीं आएगा, चौकिंग का प्रॉब्लम दोबारा नहीं आएगा दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। देख सकते हैं हम ब्रीजिंग कर लिए हैं यहाँ पे। कभी भी आप ब्रीजिंग करें तो एक चीज़ का ख्याल जरूर रखें, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि अगर आप ब्रीजिंग करने में जल्दबाजी करते हैं, अगर माइनर भी लीकेज हो जाता है तो आपको यहाँ पे दोबारा आना पड़ेगा। तो इसलिए आप कभी भी ब्रीजिंग करें तो थोड़ा भी जल्दबाजी ना करें दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा प्रेशर हम इसमें डालते हैं। प्रेशर डालने के बाद कैपिलरी का जो एक पॉइंट होता है, कैपिलरी का जो हम अभी तक ज्वाइंट नहीं किए हैं, वहाँ से हम गैस को आउट करते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं ध्यान से, हम यहाँ जहाँ पे फिल्टर ज्वाइंट रहता है उसको हम एक हाथ से पकड़ लिए हैं। उसके बाद कैपिलरी का एक पॉइंट है जो भी हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों, हम दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा वीडियो करने में भी समस्या होता है क्योंकि आप कैमरा पकड़िएगा या फिर काम कीजिएगा या फिर गैस डालिएगा, बहुत ही समस्या होता है दोस्तों। इसीलिए आप अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमें सपोर्ट जरूर करें, लाइक कमेंट और शेयर जरूर करें। आप देख सकते हैं कैपिलरी द्वारा हम गैस को आउट करते हैं दोस्तों। पहले आपको करना पड़ा है कि कैपिलरी से ही गैस निकालना पड़ा है फिल्टर कटिंग करके, उसके बावजूद भी आप यहाँ पे आप देख सकते हैं हम गैस से भी इसको हम फ्लैशिंग करते हैं, क्लीनिंग करते हैं। आपको हम दिखाने का कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे जो वाटर ट्रे रखा है उस पर हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आपको समझ में आएगा कि हाँ इससे जो गैस है वो आउट हो रहा है, पास कर रहा है। हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। देख सकते हैं पानी पूरा उबल रहा है इसमें। हम जब भी इस कैपिलरी को जब हम नीचे को ओर सटाते हैं तो पानी उबलने लगता है, यानी कि गैस आउट हो रहा है दोस्तों। ऐसे आपको समझ में नहीं आता, इसलिए हम पानी में इसको डाल करके हम आपको दिखाएं कि गैस आउट हो रहा है। जब भी हम गैस यहाँ पे डाले हैं तो फिल्टर का जो कॉन्डेंसर का जो आउटपुट होता है, जहाँ पे हम फिल्टर को ज्वाइंट करते हैं, वो हम एक हाथों से पकड़ लेते हैं। उसके बाद जो कैपिलरी होता है उससे हम गैस को आउट करते हैं। गैस को आउट तब तक करते हैं, उतना देर तक करते हैं जितना देर तक हमारा कैपिलरी से ऑयल या कोई भी कचरा ना आए, पूरा क्लीन हो जाए। हम उसको महसूस करते हैं कि हाँ पूरा क्लीनिंग तो हो गया है। उसको अनुमान से भी अगर आप मैकेनिक होंगे तो आपको भी उतना अंदाज़ा ज़रूर होगा दोस्तों कि अनुमान से ही पता हो जाता है कि हाँ हमारा कैपिलरी प्रॉपर तरीका से, अच्छा तरीका से क्लीन हो चुका है। उसके बाद हम गैस के नॉब को हम बंद कर लेते हैं। उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं फिल्टर जहाँ पे ज्वाइंट था वहाँ पे हमारा मैकेनिक पकड़ रखा था और कैपिलरी से गैस को आउट कर रहा था दोस्तों।
आप देख सकते हैं इसको, इसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं और आपको हम बहुत ही जल्दी से हम बता देते हैं कि इसमें कैसे हम प्रॉपर तरीका से, अच्छा तरीका से हम पूरा काम कंप्लीट करते हैं। कैपिलरी से हमारा अच्छा तरीका से गैस आउट हो गया है, पूरा कैपिलरी क्लीन हो गया है। इसके बाद कैपिलरी का तो फॉल्ट नहीं आएगा, ये तो सौ परसेंट है ये कि कैपिलरी का फॉल्ट नहीं आएगा। दूसरा फॉल्ट अगर आना होगा तो आ जाएगा, लेकिन फ्रिज में कैपिलरी का फॉल्ट नहीं आएगा। हमारे पास ये फिल्टर है, ये फिल्टर को हम ज्वाइंट कर लेते हैं, फिल्टर को हम ज्वाइंट कर लेते हैं। उसके बाद हम कैपिलरी का, कैपिलरी जहाँ पे हम ब्रिजिंग करेंगे, वेल्डिंग करेंगे, उसको हम अच्छा तरीका से, तुतिया वगैरह होता है, गंद वगैरह होता है, उसको हम फाइल के माध्यम से साफ कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे, वो ज्वाइंट कैसे करेंगे वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। इसमें देख सकते हैं, कभी भी आप कैपिलरी को अंदर जो इन करते हैं फिल्टर के अंदर, तो कभी भी ध्यान दे उतना ही इन करना है जितना उसको ज़रूरत हो। अगर ज़्यादा इन कर देते हैं वो भी प्रॉब्लम हो जाता है, और, और अगर कम इन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो चुका है।
उसमें जो।
कैपिलरी को हम अंदर की ओर डाल दिए हैं। उसके बाद हम ब्रीजिंग का कार्यक्रम में स्टार्ट करेंगे। ब्रीजिंग कभी भी करें तो जल्दबाजी ना करें और कभी भी यूज करें तो अच्छा ब्रीजिंग रॉड का यूज ज़रूर करें, क्योंकि अगर सस्ते वाले लेते हैं तो उसमें परेशानियां भी होती है, दिक्कत भी होती है ब्रीजिंग करने में। इसलिए अच्छा क्वालिटी का ब्रीजिंग रॉड को यूज करें और अच्छा क्वालिटी का बत्ती भी यूज करें। अगर अच्छा क्वालिटी का बत्ती यूज करते हैं तो आपको जल्दी ब्रीजिंग कंप्लीट हो जाएगा, बहुत कम समय में आपका काम हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं, कभी भी आप ब्रीजिंग करें तो जल्दबाजी थोड़ा भी ना करें। दोस्तों हम इसका ब्रीजिंग करने के बाद आगे की ओर बढ़ते हैं और बताते हैं कि इसके बाद हमको क्या करना चाहिए। स्टेप टू स्टेप आपको हम बताने वाले हैं इसके बाद हम क्या करेंगे और कैसे काम करेंगे जो हमारा मशीन चौक नहीं करेगा, हम कैसे गैस डालेंगे, कैसे वैक्यूम करेंगे जो हमारा मशीन चौक नहीं करेगा, क्योंकि इससे पहले दो बार हमें परेशान कर चुका है ये मशीन। इसलिए हम प्रॉपर तरीका से इसको अच्छा तरीका से काम करके एक ही बार में शट आउट कर देंगे, क्योंकि कस्टमर भी परेशान होता है और हम भी परेशान होते हैं। तो हमारा देख सकते हैं एक तरह एक तरफ का कैपिलरी जहाँ पे ज्वाइंट था वहाँ का ब्रिजिंग, दूसरे तरफ का भी हमारा ब्रिजिंग बहुत ही जल्दी कंप्लीट होने वाला है। देख सकते हैं आप यहाँ पे लगभग लगभग हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। दोस्तों हमारा ब्रिजिंग कंप्लीट हो चुका है, इसके बाद हम क्या करेंगे वो हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों बहुत ही छोटा वीडियो, बहुत ही जल्दी में हम आपको बता करके साइड हो जाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं अब हम वैक्यूम मशीन ले लिए हैं। वैक्यूम मशीन इसलिए लिए हैं क्योंकि हम जब भी काम करते हैं और आपको भी जब भी काम करना चाहिए तो अच्छा रिजल्ट के लिए आपको अच्छा काम करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप अच्छा काम करते हैं तो अच्छी क्वालिटी का वैक्यूम मशीन का इसमें यूज जरूर करें। दोस्तों अगर अच्छी क्वालिटी का वैक्यूम मशीन यूज नहीं करते हैं तो आपको फ्रिज कूलिंग में अच्छा रिजल्ट जल्दी नहीं मिल पाएगा इस दोस्तों, इसीलिए तो आपको अच्छा क्वालिटी का वैक्यूम मशीन यूज करना चाहिए। तो वैक्यूम मशीन का हमारा मैकेनिक ने स्टार्ट कर चुका है। उसके बाद वैक्यूम प्रॉपर तरीका से कर लेंगे। अच्छा तरीका से वैक्यूम करने के बाद हम गैस का काम हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों। हमारा वैक्यूम बहुत ही जल्दी इसको कंप्लीट होने वाला है दोस्तों। आप वैक्यूम कितना देर करते हैं वो हमको कॉम कमेंट करके आप हमको ज़रूर बताइएगा। हम तो वैक्यूम थर्टी वीसी मशीन में पंद्रह मिनट करते हैं दोस्तों। आप कितना मिनट करते हैं थर्टी वीसी मशीन में या घरेलू फ्रिज में, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। देख सकते हैं हमारा वैक्यूम मशीन वैक्यूम हमारा प्रॉपर तरीका से, अच्छा तरीका से कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम गैस का जो 134 फ्लोरोन आता है वो हम यूज कर रहे हैं इसमें। हम जब वैक्यूम तोड़ लेते हैं उसके बाद हम इसका मशीन स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं हम वैक्यूम इसको तोड़ रहे हैं, उसके बाद हम कितना इसका बैक प्रेशर देंगे वो हम आपको इसी वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। जब हम कंप्रेसर को वैक्यूम तोड़ने के बाद स्टार्ट करते हैं तो कांटा धीरे धीरे नीचे आ रहा है। उसके बाद हम धीरे धीरे इसमें गैस बढ़ाएंगे तो कांटा ऊपर जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं गेज मीटर पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। कांटा धीरे धीरे नीचे आ चुका है, जीरो से ऊपर है, यानी कि वैक्यूम टूट गया है। उसके बाद हम इसको गैस धीरे धीरे बढ़ाएंगे, वह वो हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप फ्लोरोन 134 नंबर गैस हम इसमें यूज कर रहे हैं दोस्तों। और कभी भी काम करो तो एक चीज़ का आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कंप्रेसर पर जो स्टिकर लगा हुआ रहता है उस पर जितना नंबर गैस रहे उतना ही नंबर गैस यूज कीजिए दोस्तों। अगर आप दूसरा गैस यूज करते हैं तो थोड़ा एक्सीडेंट का चांस ज़्यादा रहता है और आपको कंप्रेसर भी प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों। तो इसीलिए आप काम करें तो गैस जितना नंबर रहे उतना ही नंबर गैस यूज करें, थोड़ा भी ए, मतलब अपना दिमाग ना लगाएं दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम क्लैम्प मीटर लगा करके एम्पियर चेक कर रहे हैं। ये थर्टी वीसी मशीन हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। अब थोड़ी देर में हम आपको बताने वाले हैं कि इसका कूलिंग कैसे करता है और कितना कर रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं हमारा जो मशीन है वो अभी तक चौक नहीं पकड़ा है। इससे पहले मशीन में बार बार चौकिंग हो रहा था, चौकिंग का प्रॉब्लम था। इसमें धीरे धीरे गैस बढ़ा रहे हैं दोस्तों। और एक इम्पोर्टेंट चीज़, इसमें हम कितना बैक प्रेशर रखते हैं दोस्तों। थर्टी वीसी मशीन में हम बीस बैक प्रेशर रखते हैं। हमारा जो ये अच्छा रिजल्ट मिलता है वो उसके बारे में हम बता रहे हैं दोस्तों। हम जो रखते हैं वो बीस बैक प्रेशर रखते हैं। आप देख सकते हैं फिल्टर हल्का हल्का हीट हो चुका है और कंडेंसर पूरा अच्छा तरीका से गर्म है। और अंदर का जो हम फ्रिज का डोर खोलते हैं तो अच्छा तरीका से हमारा ठंड कर रहा है, फ्रिज ठंडा कर रहा है, इसमें कोई भी समस्या नहीं है दोस्तों। और फिल्टर भी जब हम छू के देखते हैं तो ये हीट कर रहा है अच्छा तरीका से, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों।
अगर आपको, आप देख सकते हैं यहाँ पे एम्पियर हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, two point sixty two ampere हो ले रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा एम्पियर ले रहा है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, क्योंकि आपको, आप अगर थोड़ा सा सपोर्ट करते हैं तो हम और भी टाइप का, बहुत टाइप का हमारा वीडियो आने वाला है। AC fridge, washing machine, heater, cooler, पंखा का वीडियो आने वाला है दोस्तों। तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों। हमारा अच्छा रिजल्ट मिल चुका है, बीस बैक प्रेशर हमने इसमें डाल दिया है, अच्छा कूलिंग करने लगा है दोस्तों। थर्टी बीसी coca cola का ध्यान दीजिएगा, thirty BC Coca Cola machine में हम बीस बैक प्रेशर को डालते हैं दोस्तों। बीस बैक प्रेशर में हमारा अच्छा रिजल्ट मिल जाता है दोस्तों। देख सकते हैं हम आपको दूरी कैमरा करके हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। हमारा गैस का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे जो कैपिलरी है उसको हम कटिंग कर लिए हैं, जहाँ से हम गैस को इन किए हैं उसको हम कटिंग करके निकाल लिए हैं। उसके बाद हम पहले लीकेज चेक कर लेते हैं। अगर हम कटिंग करके ब्रिजिंग कर दिए हैं फिर भी अगर लीकेज रह जाएगा तो हमें परेशानी बढ़ जाएगा, इसलिए हम लीकेज चेक कर लेते हैं। लीकेज चेक करने के बाद हम बेस को अंदर डालते हैं, उसके बाद हम कंप्रेसर स्टार्ट कर देते हैं। उसके बाद हम फ्रंट कवर कस के हम वहाँ से निकल जाता है दोस्तों। अगर आपको हो सकता है हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दें दोस्तों। और ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। आप ऐसा ही हमारा वीडियो देखते रहें। जय हिंद, जय भारत। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू।